रेट से काच कैसे बनता है? आखिर वह कौन से रेट होती है जिससे काच बनता है? ये कोई मामुली रेट नहीं होती है. आज किस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि वह कौन से रेट होती है जिससे की काच को बनाए जाता है और किस प्रकार की रेट से काच को बनाए जा सकता ह इसका पूरा प्रोसेस हम आपको आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक क्योंकि इसमें हम आपको दिखाएंगे छोटे से छोटे स्टेप कांच बनाने के और वह भी रेट से दोस्तो अपने कांच का बहुत सारा सामान देखा होगा आपके घर में भी बहुत से ऐसी चीज होगी जो कि कांच की बने हुई होगी कांच इतना नाजुक होता है कि जरा सी ठोस लगने से या तो तूट कर बिखर जाता है या फिर उसमें दरार आ जाती है तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं जैसा कि हमने आपको बताया दोस्तो कांच सिर्फ रेट से ही बनाए जा सकता है लेकिन ये रेट एक ऐसी रेट होती है जिसमें सिलिका की मात्रा बहुत अधिक होती है ऐसी रेट जिसमें सिलिका की मात्रा 99% होती है उसी से काच को बनाये जा सकता है इसे के साथ ही उसमें और भी कुछ ऐसी तत्व मिलाये जाते है जिनके मदद से काच बन कर तयार होता है इन सभी सामगरी को एक भट्टी में पंदरासु डिगरी सेल्सियस पर पिगलाये जाता है फिर इस आग में पिगले हुए लिक्विड से कोई भी आकरिती बनाये जा सकती है दोस्तों काच का हमारी जीवन में कितना महत्व है ये तो हम सभी इसी बात से समझ सकते है कि सुबा उठते ही सबसे पहले हम आईना देखते है हमारे घर में ऐसा बहुत सा सामान है जो काच से बना हुआ है हमारी खिड की दरवाजों में लगे काच हमारे घर में रखी डाइनिंग टेबल हमारे कमरे में लगा आईना यहाँ तक के हमारे मुबाइल की स्क्रीन भी काच की बनी होती है लेगन उसके बाद भी हमें आज तक नहीं पता था की काच रेट से बनाय जाता है तो चलिए अब हम आपको पताते हैं वा प्रोसेस जिसके द्वारा काच को बनाय जाता है वैसे दोस्तों काच बहुत प्रकार के होते हैं लेकिन सबसे ज़्यादा दो तरक कांच उप्योग में लाए ज़ता है। पहला कांच होता है ट्रांस्परेंट ग्लास, जो के हम घरों में इस्तेमाल की जाने वाली चीजों में उप्योग में लाते हैं। जैसे की कांच की बोतल, बर्तन, ग्लास, हिड की, दरवाजे में लगे क्लास, आदी यहां तक की इसी सिम्पल क्लास शिशा भी बनाए जाता है। जैसे कि हम रोज इस्तिमाल करते हैं, दूसरे प्रकारकल ग्लास होता है, स्पेशल ग्लास, इसका इस्तिमाल कुछ खास तरक्य काच को बनाने के लिए किया जता है, बुलेट प्रूफ ग्लास भी स्पेशल ग्लास का इस्तिमाल करके ही बनाय जाता है, वैसे तो काच बहुत त सिंपल क्लास को बनाने के लिए सबसे पहले 75% रेट 15% सोडियम ओकसाइड और 10% चूने का इस्तमाल किया जता है इन तीनों तत्वक को आपस में मिलाकर एक मिश्रन तयार किया जता है जिसमें इस मिश्रन को साइकल करने के लिए काच के कुछ टुकडे भी मिलाई जाते है फि मिश्रन की पिखलने के बाद ऐसे clean जगा पर डाल दिया जता है जिस तरह से विडियो में देख सकते हैं के से पूरी तरह से ठंडा हो जाने के बाद प्लेन किया जता है जो कि एक प्लेन सीधे काच के रूप में तयार हो जाता है लेकिन अगर आप काच को किसी दूसरे आका का बन जाता है जैसा कि हम देख सकते हैं हमारी सामान्य जीवन में भी कांच की अलग-अलग डिजाइन की चीज़े होती हैं कुछ गोल कुछ लंबी कुछ पतली तो कुछ तो कुछ अलग-अलग आकार के इन सब को इसी प्रकार के सांचे में डाल कर डिजाइन किया जाता है हम हर रोज ही कांच की पता नहीं कितनी चीज़े देखते हैं लेकिन हमने कभी नहीं सोचा होगा कि ये सब रेट से बनता है दोस्तों हम अपके बता दे कि कांच के बने शीशे तीन तरके होते हैं पहला पारदर्शी शीशा जिसके आरपार देखा जा सकता है दूसरा अपार दर्शी शीशा जिसके आर पार नहीं देखा जा सकता और तीसरा अर्ध पार दर्शक शीशा जिसके आर पार थोड़ा बहुत दिखता होता है शीशा बनाने के लिए कांच को लिटा कर रोबोटिक्स सिस्टम द्वारा कनवेर बेल्ट तक पहुंचाए जाता है जिसके बाद पानी और उकसाइड से इसकी सफाई की जाती है गरम पानी के इस्तमाल से इसकी सफाई की जाती है इसके बाद कांच पर कोटिंग की जाती है और likvified star चड़ाय जाता है जिससे की कांच का पिछला हिस्सा तयार हो जाता है जिसके वज़े से कांच पर silver आसानी से चिपख जाता है सिल्वर को लिक्विड फार्म को काच पर चड़ाय जाता है जिसमें कुछ और तत्व भी शामिल किया जाते है और कुछ केमिकल भी उप्योग में लाय जाते है जैसे कि ये सेंपल कहां आइने में तब्दील हो जाता है इसके बाद इस पर कोपर की डबल कोटिंग की जाती है जिससे की काच काफी मजबूत हो जाता है और लंबे समय तक चलता है इसके बाद इसे ड्रायर में रख दिया जाता है सुखने की बाद जहां तापमान होता है 31 इसके बाद उसके पीछे की तरफ से एक पेंट किया जता है साथ ही उसे मशीनों की सहाईता से सुखाए जता है कुछ कमपनिया इसके लिए कांच के पिछले हिस्से पर कोटिंग भी करती है इसके बाद इस तयार हुए कांच को अलग-अलग आकारों में डिमांड के हिसाब से कट करके रख दिया जता है साथ ही इसमें अलग-अलग तरह के डिजाइन्स भी शामिल किये जते है तयार हुए कांच को वैसे तो कई तरह के डिजाइन या कटिंग भी जाती है लेकिन जो सबसे ज़ादा इस्तेमाल की जाती है उस तकनीक का नाम है स्वाचालित जटका, मोल्डि दोस्तों आपको बता दी कि इस तकनीक का इस्तेमाल जार, बोतल, ग्लास, आदी बनाने में किया ज़ता है इसके लिए सबसे पहले काच की पिगली हुई सामगरी को एक फोखली सांचे में भर दिया जटा है ये सांचा किसी भी आकार का हो सकता है इस सांचे की आंतरिक सतह पर वही आकार होता है जो कि हम काच को देना चाते है इसमें हम पिगले हुए कांच को साचे में डालते हैं तब मोल्डिंग होना शुरू हो जाती है मोल्डिंग के बंध होने का इंतजार किया जता है जब एक बार मोल्डिंग पूरी होकर बंध हो जाती है वैसे ही आकार में कांच बन कर बाहर आ जाता है दोस्तो कांच का अविश्कार मिश्ट्र में लगबग धाई हजार साल इसापूर में किया गया था पहले उसका इस्तमाल सास साजा की चीजों में किया जाता था लेकिन उसके बाद कांच के बरतन भी बनाए जाने लगे इसके बाद पहली बार 1835 में आधुनिक शीशे भी बनाए गए जिनका इस्तेमाल हम कांच के रूप में करते हैं इसका अविश्कारक जर्मन विग्यानिक ने किया था जर्मनी में ही सिल्वर लेयर वाले कांच का इस्तेमाल पहली बार किया गया था जिससे कि आज पूरी दुनिया उप्योग में लेती है तो दोस्तों आपने देखा किस तरह से रेट का इस्तेमाल करके कांच बनाए जाता है यह अनोखिसी बात लगती है क्योnकि रेट को देखकर कोई भी नहीं कह सकता कि कांच भी बना सकते हैं लेकिन हमने आज की विडियो में आपको पूरा प्रोसेस बताया कि किस तरह से रेट के साथ कुछ और केमिकल मिलाकर कांच को बनाये जाता है काँच को बनाने के साथ ही उसे किस तरह से अलग-अलग आकार में डाला जा सकता है और अलग-अलग तरह के बर्तन, बोटल और किसी भी डिजाइन के काँच के सामान बनाए जा सकते हैं आपने ये सब देखा दोस्तों कुछ काँच बहुत नाजुक होते क्योंकि वह सिर्फ सिंपल रेट और उसके साथ में लाए गए केमिकल के बने होते हैं जिन पर किसी भी तरह की दूसरी कोटिंग नहीं की जाती हैं लेकिन कुछ काँच बहुत मजबुत होते हैं क्योंकि उनमें रेट के अलावा और भी ऐसे केमिकल्स डाले जाते हैं और सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल को जिसके लिंक हमने नीचे कमेंट सेक्षन में दे रखी है धन्यबार